हालो फ्रेंट्स कैसे आप सब मैं विनायक तिंगलू आप सब का स्वागत करता हूं मेरे यूट्यूब चैनल स्मार्ट लेर्निंग विनायक तिंगलू में मेरी जो अच की वीडियो रहेगी वह MS पारपॉइंट से रेलेवेंट रहेगी आज हम सिखेंगे एक ओडिनेरी इमे की है आप भी कर सकते हैं तो मैंने यहाँ पर एक वाटरफॉल लिया हुआ है जैसा आप देख सकते हैं मैं इसको इंसर्ट कर देता हूं पर आप देख पा रहे होंगे कि यह प्रॉपर तरीकी से स्लाइड पर एडजस्ट नहीं है जैसा आप स्कृप पर देख पा रहे जब आप satisfy हो जाएंगे हाई इतनी ही इमेज मुझे crop करनी है बाहर कहीं पर पर क्लिक कर दीजिएगा स्लाइड पर आपकी इमेज आपको मिल जाएगी सिंप्लि टॉप पर ले जाएगा और फिर यहां से इसको ड्रैक करते हो पर पूरे स्लाइड पर सेट कर दीजिएगा जैस मैंने क्या करना है यहां पर मैं इंसर्ट पर जाओंगा यहां पर मुझे शेप्स में एक option मिलता है स्क्रिबल का अब वो यह रहा जैसा आप देख पा रहे होंगे बिल्कुल देखिए स्क्रिबल नाम आ रहा है इसका अब इसकी selection करेंगे अब हम उतने एरिया को इससे कवर करूंगा अल अराउंड मुझे पूरा एरिया चाहिए इसका और इन दोनों लाइन को यहां जोड़ दूगा कुछ इस तरीके से जैसा आप स्क्रिब भी देख पा रहे होंगे सिंपली अपने माउस के लेफ्ट बटन को छोड़ दीजेगा आपको एक एरिया ऐसा मिल जाएगा इसके बाद आपका next step जो रहेगा आप बाहर का जो background है बाकी जितनी भी image है आप कहीं पे भी बाहर क्लिक कीजेगा इसके बाद आपने keyboard से left shift को प्रेस करके रखेगा उसे release पर क्लिक करेंगे आपके पास वह एरिया मिल जाएगा जो आपने scribble की मदद से एक एरिया मार्क किया था तो अब आपने इसको क्या करना है आपने इसको ctrl x करना है हमें इसको cut कर लेते हैं और इसी image के पर इसको paste कर देते हैं कुछ इस तरीके से जैसा स्क्रीन पर देख प option मिल जाएगा और आपने 50 पर ले जाना है 50 point पर आप इसकी selection करें यह आपका काम हो चुका है आप इसके बाद हम इस image फिर से click करेंगे अपने mouse के primary button से click करेंगे यहां बहुत सारे आपको options मिल जाएंगे यहां पर हम choose करेंगे format picture को format picture में आपको picture पर क्लिक करना है picture पर क्लि अब मैंने ऐसा क्यों किया क्योंकि जितनी भी animations में यहां पर इस पर आप apply करने वाला हूं तो वह हमें असानी से दिख जाए अब इसके बाद हम animation पर click करेंगे picture को select करेंगे पहले उसके बाद animation पर click करेंगे यहां पर एक option मिल जाएगा में add animation का इस पर click करने के बाद जो तो प्ले करके दिखाता हूं, तो आप देखेंगे यह आल अराउंड, चारुन तरफ से, लेफ्ट, राइट, टॉप, बॉटम, चारुन तरफ से, ग्रो भी हो रहा है, श्रिंग भी हो रहा है, तो मैं चाहता हूं यह वर्टिकली सिप ग्रो एन श्रिंग करें, तो जिसके लि बहुत ही बढ़िया, यह काम भी हमारा हो चुका है, फर्स्ट अनिमेशन को आपने विद प्रिवियस करना है, सैकंड अनिमेशन को भी आपने विद प्रिवियस करना है, इस डाउन अरो पर क्लिक कीजेगा, यह आपको एक आप्शन मिल जाएगा, एफेक्ट आप्शन का, फिर से इस इमेश को स्लेक्ट कीजेगा, एड अनिमेशन पे क्लिक कीजेगा, यह आपको एहां फेड मिल जाएगा, इसकी स्लेक्शन कीजेगा, यह अब हमारा काम हो चुका है, इसको भी करते हैं, स्टार्ट प्रिवियस, अब हम क्या करेंगे, इसी इमेश को जिसकी हमने पहले चेंज की थी उसको फिर से अपनी इनिशल स्टेज पर ले जाएंगे जिसके लिए मैं फिर पिक्चर पर आऊंगा ब्राइटनेस को मैं यहां पर कर देता हूं कुछ इस तरीके से अब मेरे सामने एनिमेशन लग चुकी है और मेरी इमेज भी प्रॉपर उसी तरीके से आ चुकी है जैसी इन बेगिनिंग थी अब मैं इसकी सेलेक्शन करने के बद कंट्रोल डी को प्रेस करूंगा मैं 10 टाइम इसको कॉपी कर लिया इसको आप चाहिए 30 40 50 जितनी चाहिए उतनी कर सकते हैं जितनी ज़्यादा आप लेंगे उतना ही ज़्यादा आपका वाटरफॉल वॉर्क करेगा तो मैं इतना ही लूँगा मैं कंट्रोल ए को करूंगा कंट्रोल की को प्रेस करते हुए इस पूरी बैक ग्राउंड पर क्लिक करूंगा क्योंकि मैं सिर्फ इनको लेना चाहता था इस इमेज को नहीं लेना चाहता हूं इसके बाद आपको पिक्चर फॉर्मेट पर आना है पिक्चर फॉर्मेट में आपको अलाइनमेंट मिलेगा यहां पर alignment पर आप कर देंगे align center कुछ इस तरीके से और फिर करेंगे align middle और उसके बाद रहेगा align top जैसा कि आप screen पर देख पा रहे होंगे अब इसके बाद का जो हमारा next step होगा वो क्या रहेगा अब मैं हर एक जो मैंने 10 time इसको copy paste किया था control d की मदद से अब उसको हमने effects में कुछ delay देना और duration देनी है जिसके लिए मैं फिर से इनी animations को select करूंगा और नीचे bottom से शुरू करते हैं यह तीन animations को मैं select करता हूं कुछ इस तरीके से और animation पर जाने के बाद animation pen पर click करूंगा यहां पर आपको एक option मिल जाता है delay and duration का animation pen पर आने के बाद आपको delay and duration का option मिल जाएगा तो delay में मैं इसको देता हूं 50 seconds का 50 seconds का जैसा आप देख पा रहे हैं फिर इन तीन की selection करूंगा अब यहां पर one का देता हूं enter उसके बाद 150 का उसके बाद 2 का उसके बाद 250 का उसके बाद 3 का उसके बाद 3.5 4 4 के बाद देंगे 4.5 4.5 के बाद आप देंगे हम 5 का और लास्ट बन को देंगे हम 5.5 का कुछ इस तरीके से इतना करने के बाद आपने एक आमोर करना है जो आपने फेड का ओप्शन दिया था इसका जो एक ग्रीन कलर का आपको यहां पर साइन दिख रहा है यह बिल्यू के लाइन के बराबर हों चाहिए जिसके लिए आप क्या करेंगे डिले को आगे ले जाके के इसके बराबर ले आएंगे कुछ इस तरीके से आपको मैनवली सब को करना पड़ेगा कि अपको मैनवली सब चाहिए जैसा कि आप देश सकते हैं मैंने यह कंपलीट कर लिये मेरा लास्ट वन है इतना करने के बाद अब सिंप्ली एफ फाई को प्रेस कीजिएगा और लेट इट चेक कि यह क्या प्रॉपर वोग करता आपको मेरे आज की बनाई वीडियो पसंद आई होगी अगर आई है तो प्लीज मेरे चैनल को लाइक सब्सक्राइब और शेयर करें थैंक्स फॉर वाचिंग वीडियो